पुर्व प्रधानमंत्री राजिव गांधी के शनिवार को 31 पुर्णेती थी मनाई जा रही है। हमीरपूर के बड़सर में पब्लिक मीटिंग में व्यस्त है। को कहा जाता था कि इससे लोगों के रोजगार चले जाएंगे। आज हर व्यक्ति की जेव में मॉबाइल है। पंचाइती राज एक्ट 73 और 74 को लागू करने में उनका योगदान रहा। आज राजीव गंदी जी की पुन्यती थी कि अपसर पर कॉंग्रेस का रहले में एक शद्दा सुमन एक हमने पुषपांजरी सामरो का योजन किया था। राजीव गंदी को याद करते हुए एक जो आज उनको कंप्यूटर मैन के रूप में याद किया जाता है। जो इकिसवी स्ताब्दी का बहुत अडवांस सोच करके चलते थे। उनको जो पंचायतिराज एक्ट है। 73rd or 74th amendment वो राजीव गंदी ने इंप्लिमेंट करवाया था। आज हमारे देश में हर आदमी के पास जिम्य मोबाइल है। वो राजीव गंदी की सोच थी आज जो सत्ता में बैठे लोग हैं। वो इस चीज का मजाक उड़ाते थे कि कंप्यूटर में आएगा तो लोर्जगार खतम हो जाएगा। एक सोच थी लोकसभा में भी विरूद किया गया। रज्यसभा में भी विरूद किया गया। में बहुत उंचे लेवल पर हैं। और आज इस महान देता को हम याद कर रहे हैं। कुछ रदा सुमन किया। ऐसा है आज हमारे बड़े कारेकरम हैं। पब्लिक मिटिंग्स हैं। अब बड़सर में हमारी परदेशा देक्ष भी हैं। अब आज हैं। इस निए निए लीडर्स भी वहां काफी लोग गेव हैं। तो एक ड्यूटिया सबको लगी हुई है। उसी साफ से हमने अपना कारेकरम अपना आयूजन किया है आज है। जैसे सुबा नगर निगम का कारेकरम था चोटा शिम्ला में। की चैनल के लिए शिम्ला से पुषपेंदर कुमार की डिपोर्ट की चा है।